ये है कि आप सरसों का तेल लीजिए और सरसों के तेल में आप हल्दी मिला लीजिए, थोड़ा सा उसको गर्म कर लीजिए। वो ऑयल का एप्लीकेशन करके जहाँ पर भी दर्द है, जॉइंट पेन की बात कर रहा हूँ मैं और मसल पेन की, तो जहाँ पर भी जैसे जो भी एरिया है, जैसे मान लीजिए घुटना है तो घुटने पे आपने वो ऑयल एप्लीकेशन कर लिया और वो ऑयल एप्लीकेशन करने के बाद में आपने उसको पॉलीथिन, जो प्लास्टिक की पॉलीथिन रहती है, उससे आपने उस जॉइंट को कवर कर लिया। ये क्यों कर रहे हैं? उसको इंसुलेट कर रहे हैं ताकि ब्लड सर्कुलेशन मैक्सिमम हो, हीट मेंटेन रहे, इसीलिए हम उसको इंसुलेट कर रहे हैं। तो ऑयल एप्लीकेशन करने के बाद एक प्लास्टिक की पॉलीथिन लेके उस जॉइंट को हमने कवर कर लिया। वो जॉइंट कवर हो जाने के बाद में गर्म पानी की थैली हर एक मेडिकल शॉप पे मिल जाएगी, महंगी भी नहीं होती है, दो ढाई सौ रुपये में आपको वो थैली मिल जाएगी। वो आप थैली लेके आ जाइए, ये बहुत इफ़ेक्टिव है जब कभी भी दर्द की प्रॉब्लम है और बहुत के घरों में होगी। यहाँ पर आपके मन में ये भी क्वेश्चन आएगा, क्या सर इलेक्ट्रिक यूज़ कर सकते हैं? मैं कहूँगा इलेक्ट्रिक ना ही यूज़ करें तो अच्छा है। जितना हो सके आप गर्म पानी की थैली रखें और वो आपको बहुत इफ़ेक्टिव रहेगी। और वो लेके आएँ, उसके लिए केवल आपको गर्म पानी करना है। काफ़ी लोगों के घर में गीज़र लगा होगा, गीज़र चालू करें, गर्म पानी उसमें भरें, उसको अच्छे से नॉब उसका टाइटली बंद करें और चीज़ आप जॉइंट के ऊपर रखें इंसुलेट होने के बाद। फिर इसको आप टॉवल से कवर कर लें। ये प्रक्रिया अगर आप करते हैं तो सुबह शाम।